तो गिसी ओर वजह से नहीं हुआ है है रसीसटर पटixa चलंदेइस, सिरफ भर बावसाहाँ को रोपने के लिए वजी सोच को रोपने के लिए वा और इनका निशाना है बावसाहाँ के समिधान को एटक करना ना मनु जोर सब्सक्राइं बनाया और मैं यह पर कि पूरि सिंयदारी के साथ के रहा हूं कि अजीरre और आःगर सबस्क्राइब करें अ कि इस नेयाय और इंसाफ की स्थांपना के लिए तारेग्रिया उसको समात करने के लिए मनुवार ने उससे ज़्यादा तागत लगाई और हमारे क्यारे देश में बहुत धर्म को कमजोर किया बहुत धर्म के कमजोर होने की वज़ा से ही मनुवार इस देश में अपना सर्थ गड़ा उठा पाया मनुवार इंसानियत के खिलाफ है मनुवार इंसाफ के खिलाफ है मनुवार किसी भी स्वाविमानी व्यक्ति के खिलाफ है कोई भी व्यक्ति मनुवार को जो किसी भी तरह स्विकार करता है वो स्वाविमानी नहीं हो सकता तो इंसानी नहीं हो सकता मनु आपको मानने वाले जानवर हैं और जानवर ही रहेंगे पर अब समय आ गया है कि हमें पिंच जानवरों को पकड़के पिंजने में बंग करना निता अवर्शक हो गया है और इस दिशा में जो सबसे महार बेती है हुए है हमारे देश में उनका नाम है डॉक्टर साहब बावा भीराओं बेलकर और मैं ये बात आप लोगों को पूरी जिविदारी के साथ बना रहा हूँ कि RSS का गढ़क ही बावा साहब को और बावा साहब की सोच को रोटने के लिए हुआ है इस बात तो आपको समझना चाहिए RSS का जन्म नहीं सिर्फ बहुत सरे लोग ये बात आपको नहीं बताएंगे क्योंकि उसी समय जब RSS का जन्म हुआ बावा साहब पढ़ाई खतम करके सामने आ रहे थे मन हुआ आपके खिलाफ सामने खड़े होके इस तरह इस प्रकार का चैलेंज करेंगे जो शायर पहले भी सिर्फ नहीं किया अपका 200 सालोग जिस प्रकार से उन्होंने मनुस्मृति को जलाया समझ कीजिए आपने 277 में उसी दोना अरसिस का बढ़न होना था बावा साहब के तेवर सबको पतार रख चुके थे कि इस नौजवान में क्या क्या शक्ति है और ये किस दिशा में जा रहा है किसी और वज़ा से नहीं हुआ है अरसिस का बढ़ने के लिए बावा साहब की सोच को रूपने के लिए हुआ है तो मैं बार बार आप लोग शाहिए टेलिविजन से भी देखे होंगे हमारे देश में दोगी सोचे हैं तीसरा कुछ है ही नहीं कुछ नहीं है इसके अलावा एक तरफ भनुवाद RSS एक तरफ अम्बेकरवाद यानि के हम सब लोग कुछ और नहीं है सब गारी क्रामा रिखावा छल है कुछ नहीं है हो चाहें ये किसी भी रूप में आया आप लोगो समझ लेना चाहिए और इनका निशाना है बावा साथ के समिधान को अटैक करना मनुवाद के खिलाब समिधान बनाया है बावा साथ ने और मैं ये बाव कि पुरी जिम्मिदारी के साथ कह रहा हूँ कि बावा साथ को पूरी हजानी के साथ समिधान नहीं बनाने दिया गया लेकिन उस समय भी सभी कट्वाइईयों को सभी विरोग को अपने खुद लोगों से याद दीजे बाखासाब को हम लोगों ने खुद उनके समाज के खुद के लोगों ने उनका सांथ नहीं दिया उसके बवजूद को अपने समाज के लिए और हमेशा और हरे कमजोर वर्थ के लिए खड़े गए अकेला तना ये है उन्हीं इमान का तक भी समिदान दिया जब सब के लागते बारजात की मूर बावना इस समिदान में नहीं है जिस तरह का समिदान वो देना चाहते हैं वो ये नहीं है लेकिन फिर भी इतना तो दे गए हैं कि ये वनुवास को समाथ कर सके इतना तो दे गए हैं कि आरसेस को समाथ कर सके और इनकी राई सिर्फ बावसां के समिदान से और किसी से लई है कोई भी चीज़ देखो आप उटाके और सविधान की जो बूर भावना है इंसान की इंसान से बढ़ागरी उस पे अटैक हैंता और किसी चीज़ पे अटैक है बाकी सिर्थ छल है आगरी मस्जिद ये वो आचार ये समान अचार सहींता जब आवसार कर रहेते तक क्यों भाग रहेते पैनासी राष्टवार इनका राष्टवार है आरिवरत इनका भारत नहीं है और अभी मैं आपको लेटेस बता हूँ 1993 से लेके क्या भूहिन चलाएगे तेश का नाम बढ़ने की महिन पावसार आपकी जो सबसे बड़ी चोट थी सोची आपने लोगों पर एक के बाद एक चोट भारत इस इंडिया उसको चेंज करने के लिए समिधान में चेंज करने के लिए इन्होंने एक प्रपोसल चलाया था सनलब्बे के कशन में बावरी मसिद के शहीद होने के तुरंट बाद 1993 में समझ दीजे जहां से आपके बावरी मसिद को क्यों शहीद दिया गया तुरंट उसके बाद नाम चेंज करने की एक मुहिन चलाई गई थी भारत इनिस हिंदुस्तान रखने की जो जो गठती हिंदुस्तान के शब्त का इस्तिमाल करता है वो भावा सहाब के इशारे को नहीं समझता इस देश का नाम भारत है और भारत ही रहेगा किसी ने कोई कुटमिता लिखी हो अल्लामा इबार ने लिखी है वो समझदार रिक्ती नहीं थे एक बहुत अच्छे बड़े शायर हो सकते हैं उनकी बाणी में बहुत शक्ती हो सकती है लेकिन उनको समझ नहीं थी समझ थी बावा सहाब को कि देश में सुरक्षा कैसे आई थी देश महां कैसे बरेगा ये समझ सबसे ज़गा अगर किसी व्यक्तिकोती थी वो बावा सहाब से थी अकपार साथ को कुछ नहीं है, मुहमद एक बार को कुछ नहीं की समझ की, एक शायग होना एक बार को दिया रखी, बहुत अच्छे अच्छे, आज भी है सर्मान स्थाने हों से देखे कि उतालिक जाएगे, कोई बाद नहीं है, लेकिने, नेता में समझ होनी चाहिए, अपने समाज को, अपने देश को, अपनी सोसाइटी को बचाके सरी रास्ते के लिए जाने की, वो समझ सबसे ज़्यादा सिरफ डॉक्टर साथ में थी किसी में ने थी, हमें ये बादे साथ साथ और पे कहनी पड़े थी, हम लोग क्यों मैक्षू को जाता हैं कि वो भी मानते, वो बात को पहले देकर हो जाए है, हमारे देश हरत के इत्यास में, इस बात को हमें किसी से सुनना ही ने चाहिए, इसलिए आज हमत हो रही है इनकी, ये स्वामी अपने आपको राम देश जी कहते हैं ना, वो क्या है और क्या बन्ने की चेश्टा करें, वो भद्दार हैं, वो बताईए हुझे हैं, इसके अरावा क्या होता है, महीं होता क्या है, इसके अरावा मनुवार में, म्रामन चक्रिय वैश और शूद्र क्या हो, शर्मने जाते हुझे हैं, पेरिया साथ के बारे में बोलेंगे, बावा साथ के बारे में बोलेंगे, यूट के माँ जाना चाहि और हमें अगर हम बाव साथ के निवाई हैं तो इस हाथ भी को ऐसी सज़ा देनी हैं कि याद रखेगा और इसके सबी वो रोग याद रखेगे जो बाव साथ की करण उम्भी उसाने की चोड़ कोशिश करेंगे बाव साथ के खिलाए आज मैं आम तो होके दिनी जज़बाती हम बाव साहां को बोला है इसकी होकात क्या है इसको इसकी होकात बता नहीं है रहा हैं इसने नजर अदास करते हैं कोई और गज़ब नहीं थी मेरे पास इसकी सारे रावे कारनामों की चेफैरिस्त है, आब हम इसे नहीं छोडे की। इसका एक्सव क्यों गानुगी। भब साथ कर बोलेगा, भब साथ का नाम लेगा अपनी गंदी जबान से, पेरिया साथ का नाम लेगा, अपनी गंदी जबान से हमिसे गतर आए। और यह मैं आफ दहा राम नास्के। तो साथियों देखिए, बाघरी मसीद का कोई इश्यू मेही है, इश्यू है समिधान का, तीन सुसबत का कोई इश्यू नहीं है, इश्यू है समिधान को किराना है, अधी निश्रिंगु परिशत ने उनके अरोग कुमा साह है, जो उनके इंटरनाशनल प्रेसिरेट बने बनाया गया है। यह है इसकी बन्याद और उसके उनके टेस्ट केसिस कर लिए। नहीं समझेंगी। आप देखिए किस किस जाती के लोग हमारी जुटिशरी में है। तो हमें इससे बचाव करना है तो किटिसिसम करना बहुत सरुरी है। आप लोगों को समिदानी का और बावा साहथ ने क्या था। बावा साहथ ने कहा था कि मैं ऐसी सोच का और कोट की सोच का पालने के लिए उसको मानने के लिए बात देरूं। लेकिन उसकी इजद करने के लिए नहीं, मैं किसी भी जज़नकी बावा साहथ के इशब्दों में इजद नहीं कर सकता। इसलिए हम रिडियू डालेंगे और इसमें बहुत बहुत हैं जो हमारे फुर्द समाज की तरफ से जो आर्ट जो उन्हें पेटिशन अभी उसको निकानी दिया रहा है क्योंकि सच नहीं देख सकते हैं। बावा साहथ का सच नहीं देख सकते हैं। हम यह बता ओर दुसरह करते हैं कि कुछ की सच नहीं कि रिवायद करेंगें। और दूद कदूद पानी का पानी होगा इस ने क्या किया इस देश में इसी केस से फैसला होगा। कितने गुद्विहारों को तोड़ा गया, इसी केस से फैसला होगा। राताजी सस्थाइब कराओ। मैं आप लोगों से आवान करता हूँ। मैं अजबत तुम्हें कितना पड़ेगा। संते जाल हैं। और मैं आप लोगों का आवान करना हूँ। ये लड़ाई गावरी मस्दित की अभी ख़दर नहीं हुई है, शुरुआ हुई है। अब ये क्या होगा कि कितने गुद्विहार तोड़े गएगे। ASI की इन्होंने रिपोर्ट के फैसला किया है ना अब हम ASI के गुरू ही ये बताएं के कि इस देश में हजारों ना ठोक्त जो कुद्विहार तोड़े जाएं हैं वो सब वापिस लिये जाएंगे, उनके उपर जो जो वी स्क्चर्च है वो सब वापिस लिये जाएंगे। लेकिन उसका हमें इनका हर अभी एक नौजवान भाई ने बहुत एच्छी बात दे थी कि हम एक्शन का रियक्शन करते हैं ये हमारा एक्शन है और इनके सारे एक्शनों से सबसे बड़ा एक्शन होगा ये भी आप हम लोगों को प्रांट अबनाएं भावा साथ की कसम काके कि आप इस देश के समस्त गुद्वियार वापिस होंगे चाहे उसके ओपर कोई भी स्क्चर्चर बनाओं हमें इससे उस लिए जाएंगे। और उसकी शुरुबार अभी एक यहां पे देवली वाव में और एक साजिश चल रही है। उसकी हमने केश उसकी डाह दिया है। एक पीयार देवली गाहं में गुद्वियार आप समों बतावगा। बहरबाली करके वहां जाके विजिट करके देवले। वाबसाद की प्रतिमामी है वहाँ पर 30 को तूची तूचको पहाडी पर देली पहाडी को चूचको की पीटिशन दाल दिया हमारी पीट के पिछे जो वहाँ पर समिईती है उसकी पीट के पीचे एक PIL ढली है और उसकी फैसला करा दिया सरकार उसक कमीटी से डिसक्स कर रही है कि हमें स्पूल बने गाइं नहीं पने खाएं और उसके पीचे एक PIL बने आशा कर दिया हूत इस तरह की साजिशे जो हो रही है हमें उसको बेल लगाप करना है उसके लिए प्रड़ना है तो हमने को केस दा रहा है मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि सभी उस केस का विध्यान लगे पर अभी एक बड़ी पूही उसके लिए चलानी पड़ी की शायद के लिए काम की जो पहाड़ी है तोहां बहुत ही बड़ा पुद्विया है आप से लोग महरवानी करके जाके देखें कितना सुन्दर रुफद्यार शान लिए चला के लिए उसकी बहुत सारी जगता और लेनी कब्सा हो चुगी है मगर गिर्पया करके बागी सब बचाने आओंके अब जो हमारा भूल रुप से सिधान रुप से फर्मूला क्या है इस नड़ाई को चीखने के लिए कुछ नहीं है मुश्किल नहीं है न सबसे बड़ा दुख और अफसोस इस बात का होता है बाबा साथ तो सब कुछ दे गए हम उसको थानी में से उठा के खाने ही पार रहे है इससे बड़ा तो बाग यह हो सकता है नहीं हो सकता है तो इसमें मैं आपसे नख निवेदन यह करूगा कि सबसे पहले तो हम SCST और माइनोर्टी वाले लोग आपस में कम से कम एक फैमिली एक फैमिली को दोस्ट बनाएं मैं हर ज़ला से निवेदन करता हो अगर हमने यही काम कर लिया तो हम socially, educationally और economically automatic power में आज़रे political भी automatic power में आज़रे कि सिरफ इतना कर लें कि खान, खान, ब्रेंट, सैंब और रोट देना हम सब साव करें ये लोग दो बिनिट में खताम हुजा है इसमें तो ज़रा मेंन भी नहीं करी इसमें तो कोई agitation भी नहीं करना पुर्बान भी नहीं करी हमारे में से कुछ लोग को ऐसे होने चाहिए एक दो परसंट ही जो उनके एक्जाम नगाया जा रहा है हगत सिंग को भी बोला गया था अतनवादी हाँ ये रामदेब बोल है ना हमें Amilitarpaadiyों को आतनवादी बोल रहा है रहत् się को बोला गया था हमें कोई डर्भर नहीं है इस बात से बोलो खूल बोलो हमारे लिए आतनवादी RSS वाद है हमारे लिए आतनवादी मानुवाद है तो मैं आप लोगों से यही बावा साहब ने जो दिया है सभी कम्जोर वर्गों को एक साल करने की जो तातक दिये सविधान उस सविधान के कहता के हम अपनी दोस्तियां बढ़ा हैं एक दूसरे के साथ बिलके रहें उसके बाद कुछ नहीं बचा आज जैसे हमने गुरु रविदास जी का जो हुआ हमने मुस्लिम समाथ बहुत बड़ा प्रदर्शन भी दिया और यह कहा के हम अपने रविदास भाईों के साथ खड़ें साथ नहीं आगे खड़ें बाभी मस्रित ने भी मेरा नभ नियुक्तन आपसे है यह लोग प्रद आएंगे और भाग जाएंगे तो इनी शब्दों के साथ मैं आप लोगों से बजारिश करता हूं कि मेरे कहें वी बातों को थोड़ा ध्यान दें सोचें आप समय में वरना दा करना है, में समयधान इंक टरीके से करना है यह वास आपके दिखाएंगई रास्टे से सप्टर प्राथ करनी है वह लोगों हैं प्रसतित हैं अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सबी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले